ओम से गणिशाय नमा दोस्तों ओम गणपती स्वामधान यूट्यूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत हैं दोस्तों हम आज बात कने वाले हैं चार कुटूबर सौनवार आज के मेश रासिफल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान रेना होगा और साथ ही इनका बिजनेस और विपसाय कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लाव डाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्पून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे दोस्तो वीडियो आगे शुरू करने से पहले मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में नोटफिशन की बेल को भी दमाएं जिससे आप तक समय समय पर नहीं नहीं महत्पून वीडियो पहुँच सके तो चैली दोस्तो बात कर लेते हैं कैसा रहीगा आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुत ही सुब होगा और आज आपके दुआरा किये गए कारियों से आपके परिवार का मान सम्मान बढ़ेगा साथ ही आपके निरने लेने की चमता का लाब भी आपको मिलेगा जिया दोस्तो आपकी रुचिया धार्मिक कारियों में बढ़ेगी और आपको सुब भलो की प्राप्ति होगी साथ ही आज आज आप सामाजिक और धार्मिक कारियों में सहीयोग करेंगे आज का दिन आपके लिए लाब प्रदान करने वाला दिन है यदिए आपकी पदोनेती काफि समय से रुखिए है तो आज आपको लाब मिल सकता है साथी आज बिजनेस करने वाले लोगों के लिए भी बहुत ही खास दिन है आपके व्यापार में कुछ नए परिवर्तन होंगे जो आपको लाप प्रधान करेंगे परिवार की तरप से भी आपको आज सुब समाचार मिल सकता है जिया दोस्तों साथ ही आपके अधिकारों में भी व्रद्धी के साथ साथ उत्रादायत भी बढ़ेंगे आपके उपर जिम्मेदारियों को बोज़ भी आ सकता है आप दूसरों की भलाई सेवा वमन लगा करते हैं जिससे आपको औश्रही लाप प्राप्त होगा इसका लाप आपके संतान को भी मिलेगा साथी आपकी रूची दूद दही एवं मिश्टान में बढ़ेगी जीवन साथी का सहयोग मिलेगा और संतान के प्रती आपकी प्रेम बहावनाएं बढ़ेंगी दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपके लिए क्या नेगेटिव रहने वाला है दोस्तो आज आपको कोई भी निरने बहुत ही सोच विचार कर लेना होगा अक्समात लिया गया फैसला आपको जोखी में डाल सकता है अचानक लिए गए फैसले से हानी हो सकती है और साथी संतान को लेकर चिंता बढ़ सकती है दोस्तो आज वहान और मसीनरी के प्रियोग से सावदान रहें वहान नियंतरित गती में ही चलाएं दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपकी लवलाई के बारे में दोस्तो आज दामपते जिवन काफी खुशी ओबरा रहेगा पती पतनी में मीटी नौक जोख हो सकती है आप महसूस करेंगे आपके प्रिया का प्यार आपके प्रिती बहुत गहरा हो गया है जो रिष्टे अलग से हैं उन रिष्टों में दूरिया बढ़ सकती है आपका प्रिया किसी बात को लेकर आपसे नाराज हो सकता है दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपके विवसाई के बारे में आज का दिन वियापार में आए के सुरोत बढ़ाने वाला दिन है आई में बढ़ोतरी होगी विवसाई की योजनाओं से लाब मिलेगा किसी नए विवसाई में पूझी निवेस का आपको बहुष्य में अवसही लाब प्राप्त होगा आज मकान दुकान या जमीन जादाद खरीदने के योग हैं दोस्तों सेयर बाजार में पूझी सोच वीजार कर ही लगाएं दोस्तों आप बात कर लेते हैं आपके घर-परिवार के बारे में घर-परिवार में खुशियां बरकरार रहेंगी आज गरस्त जीवन में सांती बने रहेगी जीवन साती से समzent मजबूत होँगे कोई पुरानी स्वास्त समंधी समस्या प्रेशान कर सकती है या कोई मानसिक टेंशन भी हो सकती है मानसिक टेंशन को अपने उपर हावी ना होने दें दोस्तो अपना स्वास्त उत्तम रखने के लिए नियमित योग करें, व्यायम करें, प्रणायम करें और स्वस्त रहें। करें, स्वस्त रहें।